नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ मसालेदार परवल की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। मेरे घर में जैसे बनता है मैं वही रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप कैसे बनाती हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बता सकती हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, Bina pyaj leshsun k हम इस सब्जी को बनाएंगे। ट्राई करके देखें, ये सब्जी बहुत ही tasty बनकर तैयार होती है। तो चलिए देख लेते हैं मसालेदार आलू परवल की इस सब्जी को कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे पहले हम परवल फ्राई करेंगे। कढ़ाई गैस पर चढ़ा दें और इसमें सरसों तेल डाल दें। तेल गरम हो जाए तब हम इसमें मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काटा हुआ परवल डाल देंगे। इसे एक बार चला लें और लीड लगाकर मीडियम फ्लेम में हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। बीच-बीच में ढक्कन हटाकर परवल को चला लेना है। आप देख सकती हैं परवल बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में एक चम्मच तेल और छोटे चम्मच से एक चम्मच घी डाल दें। अब हम इसमें दो तेज पत्ता, दो सूखे लाल मिर्च, दो लौंग, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, Hing और panchforan डाल देंगे।
इन सारे मसालों से भीनी भीनी सी खुशबू आने लगे तब हम तेल में आलू डाल देंगे।
आलू को भी पहले से ही धोकर छील लिया है और मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट लिया है। आलू डाल देने के बाद इसे अच्छे से एक बार चलाएं, ढक्कन लगाकर फ्राई होने के लिए रख दें। मीडियम फ्लेम में हम इसे फ्राई करेंगे। जब तक आलू फ्राई हो रहा है एक मसाला तैयार कर लेना है। एक कटोरा ले ले, इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को काट कर डाल देना है। अदरक हरी मिर्च पेस्ट, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर डाल देना है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हाफ चम्मच चीनी डालेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर एक घोल तैयार करके रख लेना है। ढक्कन हटाकर आप देख सकती हैं आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो जो मसाले का घोल हमने बनाकर रखा है इसे डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिक्स करें। मसाले वाले बर्तन में थोड़ा सा पानी लेकर आलू में डाल दें। एक और बार इसे चला लेना है। फ्राई किए हुए परवल को डाल दें और फिर इसे मिक्स करें। सारे मसाले पक जाएं तब हम इसमें पानी डालकर इसे उबलने के लिए रख देंगे। आलू और परवल अच्छे से पक जाएं तब हम ऊपर से इसमें घी और garam masala powder डालकर इसे सर्व कर लेंगे। चूँकि आलू और परवल फ्राई करते वक्त ही आधे पक चुके थे तो इन्हें पकने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। आप देख सकती हैं काफ़ी अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तैयार है Aalu parwal ki sabji. आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं और मेरे चैनल में आप नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर करना ना भूलें।
वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.